देश में जानलेवा कोरोना वायरस का खतरा बरकरार है। ऑक्सीजन की कमी होने से कई राज्यों में मरीज बेहाल हैं। इस बीच राहत देने वाली बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर झारखंड से झारखंड के बोकारो से कल चली दूसरी ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रक उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ पहुंच गई है। पिछले कई दिनों से ऑक्सीजन की कमी से अस्पताल बेहाल हैं। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष सुनीता शर्मा ने कहा है कि ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों के प्रत्येक टैंकर में लगभग 16 टन चिकित्सक चिकित्सीय ऑक्सीजन ले आई जा सकती है। ये ट्रेन पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। इस तरह की पहली ट्रेन 19 अप्रैल को सेवा में आई थी, जब ऑक्सीजन भरने से सात ट्रक मुंबई से विशाखापट्टनम रवाना हुए थे। इन ट्रकों को ट्रेन में लादकर इन्हें गंतव्यों तक भेजा गया था। वहीं राज्यों के अपर मुख्य सचिव नवनीत सहगल के ने कहा है कि हर अस्पताल में वातावरण से ऑक्सीजन बनाने की योजना पर कार्य चल रहा है और इकतीस ऐसे अस्पतालों के लिए शासन के आदेश दिए जारी कर दिए जा चुके हैं, जहां अगले 15 से 20 दिनों में वातावरण की हवा से ऑक्सीजन बनाने के प्लांट लगाए जाएंगे। उन्होंने बताया कि इसके अलावा मरीजों के लिए 1500 ऑक्सीजन संयंत्र की भी आदेश जारी कर दिए गए हैं। लखनऊ से ये राहत भरी खबर सामने आई, जहां पर विशाखापट्टनम से रवाना हुई ट्रेन पहुंच गई है।